हेलो एवरीवन, कैसे हो तुम सभी? I hope तुम लोग बहुत ही अमेजिंग होंगे। So welcome to learn and fun. मेरा नाम है तानिया शर्मा, आप लोग सभी मुझे जानते हैं, मैं आपको यहाँ पर English पढ़ाती हूँ। तो यार बहुत बहुत ही दिनों से मतलब एक हिंदी का गाइडेंस डाला था आ, कुछ टाइम पहले, एंड उसके कमेंट से लेकर कॉन्स्टेंटली बहुत टाइम से ये बोला जा रहा है कि मैम प्लीज़ हिंदी पढ़ा दो, हिंदी पढ़ा दो, हिंदी पढ़ा दो। तो फाइनली यार उस चीज़ पे वर्क करना शुरू करा आफ्टर your English exam, क्योंकि पहला आपका English का एग्जाम था, तो मेरा पूरा का पूरा फोकस था कि मैं आपके English के एग्जाम को समय दूं। तो यार I guess आपका जो English का एग्जाम था वो 27 तारीख को था, एंड मैंने 23 से लेकर 26 तक एक मैराथन चलाई थी, है ना। तो लगातार 8 घंटे, 6 घंटे, 5 घंटे मैंने इसमें तुम्हें लगकर पढ़ाया था। एंड ये मतलब मैं नहीं बोल रही हूँ, ये खुद तुम ही लोगों ने बोला है। मेरी हर वीडियो के नीचे के जो कमेंट्स हैं वो इस बात का प्रूफ है, मेरा जो इंस्टाग्राम है वो इस बात का प्रूफ है, जो टेलीग्राम है वो इस बात का प्रूफ है कि जो इन दिनों में पढ़ा ना वही यहाँ पर तुम्हारा पेपर आया है, राइट right? और ये मेरे अकेले की मेहनत नहीं है, ये तुम लोगों की भी मेहनत है, तुम लोगों ने भी इक्वली कंट्रीब्यूट किया है। खैर ये तो हुई पहले की बात, हटाओ इसको। अभी ये तुम्हारा हिंदी का पेपर, तो 15 तारीख को तुम लोग देकर आओगे अपने एसएसटी का पेपर, राइट। और 17 तारीख को तुम लोगों का है हिंदी का पेपर। अब अभी भी तुम लोगों की छुट्टियां चल रही हैं, मतलब ऑब्वियसली ज़्यादा दिन का गैप है, जिसके बीच में IT भी है तुम्हारा और तुम्हारा एसएसटी का पेपर भी पड़ गया है, और कुछ बच्चे इसमें थोड़ा थोड़ा अपना हिंदी भी पढ़ रहे होंगे, राइट। तो पहले तो मैं बता देती हूँ गाइस, गुड न्यूज़, हिंदी मैं पढ़ाऊंगी तुम लोगों को, ठीक है। पूरा प्लान बना लिया, एक्चुअली थोड़ा सा टाइम लगा क्योंकि कोई भी अच्छी चीज़ को प्रिपेयर करने के पीछे थोड़ा सा टाइम लगता है। जैसे यहाँ पर भी जब मैंने 4 दिन English के लिए प्रिपेयर करा था ना, तो मुझे टाइम लगा था, क्योंकि अगर आपको 8 घंटे की क्लास लेनी है तो उसकी पीपीटी बनाने में, उसका कंटेंट सोचने में, बनाने में आपको टाइम लगता है। सिमिलरली अगर मुझे कुछ हिंदी के लिए लेकर आना था तो टाइम कम है, यहाँ पे 15 तारीख को पेपर देकर आओगे, 1:30 बजे अगर तुम्हारा पेपर छूटेगा, 2-2:30 बजे तक घर आओगे, खाना वाना खाओगे, 4 बजे तक रेस्ट करोगे। तो उसी हिसाब से मुझे सोचकर प्लानिंग करनी थी कि केवल मेरा ये काम नहीं है मैं आकर पढ़ा दूँ, काम ये है कि भाई वो पढ़ाओ जो बच्चे के एग्जाम में आए और जो उसके लिए यूजफुल हो, राइट right? तो वही तुम्हारा पेपर पैटर्न समझना, पूरा सैम्पल पेपर एनालाइज करने के बाद, एवरीथिंग, हर पर्सपेक्टिव को देखने के बाद मैंने कुछ चीज़ें डिसाइड करी है और इसलिए मैं आज तुम लोगों के लिए ये वीडियो लेकर आई हूँ। सो यार यहाँ पर मैं अपना प्लान रिवील करने से पहले तुम लोगों को ये बता दूं कि ये सिर्फ मैं तुम लोगों के लिए कर रही हूँ, ठीक है। एंड मैं इसमें तुम्हारा भरपूर सपोर्ट चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ अगर मैं आ रही हूँ कोई चीज़ पढ़ाने तो उसमें तुम लोग भी आओ। जितना प्यार यहाँ पर English को दिया उससे ज़्यादा प्यार हम लोग हिंदी को दे, because मुझे नहीं लगता किसी ने इमेजिन किया होगा कि तानिया शर्मा आकर हिंदी भी पढ़ा देगी, ठीक है। नाउ द पॉइंट is कि तुम लोग यहाँ पर आओगे पंद्रह तारीख को अपना पेपर देकर एसएसटी का, राइट। इसीलिए चार बजे तक आओगे भाई, तुम्हारा मतलब अगर डेढ़ बजे मा, मैं मान के चल रही हूँ, अगर पेपर खत्म वतम होता है दो बजे तक घर आकर अपना थोड़ा रिलैक्स वगैरह कर कर चार बजे तक तुम्हारा जो भी नैप वैप होगा लेकर पांच बजे से अपन पढ़ने बैठेंगे। जैसे मैंने English में बोला था, सेल्फ स्टडी अकेले भी करोगे, सेल्फ स्टडी मेरे साथ ही कर लेना। मेरे लेक्चर्स के बाद ज़रूरत नहीं होगी कि तुम्हें सेल्फ स्टडी करनी पड़े, क्योंकि ऑब्वियसली हमारे पास टाइम कम है। पाँच बजे यार मुझे पता है हिंदी ए और बी दो में बच्चे बट रखे हैं, सिलेबस हम सबको मालूम है। कुछ बच्चे अगर अभी तक भटके हुए हैं, जिन बेचारों को सिलेबस भी नहीं पता, तो उसी दिन बता दूंगी, दिक्कत मत लो। I know बहुत सारे पेपर का इकट्ठा पढ़ रहे होगे, ऊपर से तुम्हारा हिस्ट्री भी इतना ज्यादा है कि तुम लोगों को स्ट्रेस हो रहा होगा। तो हमेशा की तरह एक ही बात बोलूंगी, पहले तो स्ट्रेस मत लो, ठीक है। स्ट्रेस लेकर आज तक किसी का भला नहीं हुआ तो तुम्हारा तो क्या ही होगा। पांच बजे जब तुम लोग आओगे तो यहाँ पर हिंदी ए वालों की क्लास रखी है मैंने, ठीक है। हिंदी ए का जितना भी तुम्हारा व्याकरण का पोर्शन है, यानी कि ग्रामर बोल लो, अपठित गद्यांश हो गया यानी कि रीडिंग बोल लो उसको, और जितना भी तुम्हारा लेखन हो गया, ठीक है, राइटिंग बोल लो, यहाँ पर मैं तुम्हें खत्म कराऊंगी, ठीक है। ये क्लास को मैं कोशिश करूंगी कि साढ़े आठ बजे तक खत्म कर दूं, एट थर्टी पी एम तक इसको मैं रैप अप कर दूं, क्योंकि मैं ओवर बर्डन भी नहीं करना चाहती, एग्जाम के माध्यम से, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ही पढ़ाऊंगी। यहाँ पर अब हिंदी बी वाले बच्चे गुस्सा ना हो, कृपया करके वेट करें। नौ बजे से हिंदी बी वालों की क्लास को मैं यहाँ पर शुरू कर रही हूँ, ठीक है। और हिंदी बी को कराऊंगी यहाँ पे नौ से लेके बारह, साढ़े बारह बच्चों लग ही जाएंगे। तो यहाँ पर तुम्हारा जितना भी दोनों जो हिंदी की तुम्हारी बुक्स है, I know we have two books to do, उन बुक्स का पूरे के पूरे चैप्टर्स और जितना भी तुम्हारा पद्य पाठ है, पोम्स है, वो सब मैं तुम्हें कराऊंगी। आया हमारे पास नेक्स्ट डे, ये मैं पंद्रह तारीख का प्लान दे रही हूँ। सोलह तारीख का जो तुम्हारा प्लान है, सुबह दस बजे से हमारी क्लास होगी, जो कि हमारा प्राइम स्लॉट है। दस बजे, अब क्योंकि हिंदी बी वाले बच्चे मेरे लेट सोए होंगे, है ना, नौ से साढ़े बारह एक बजे तक पढ़ रहे होंगे, मेरे साथ लेट सोए होंगे, तो इसलिए यहाँ पर हिंदी ए से ही हम लोग चालू कर रहे हैं, क्योंकि हिंदी ए को पूरी चीजें हम लोग ऊपर करा चुके हैं, तो नीचे हिंदी ए का जितना भी लिटरेचर वाला पार्ट है वो कराऊंगी। इस दस बजे वाली क्लास को अपन जितनी जल्दी रैप अप हो सकता है उतनी जल्दी कोशिश करेंगे, बट तुम्हें पता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में पढ़ाती हूँ, मैं बच्चों को रश नहीं कराती हूँ और ना ही कोई फालतू की चीज़ कराती हूँ जो उनके पेपर में ना आए। तो इसलिए थोड़ा सा स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में पढ़ाने के बाद यहाँ पर तीन बजे के आसपास, यहाँ पर अभी कोई फिक्स टाइम इसलिए नहीं दे रही हूँ क्योंकि डिपेंड करता है कि कितने बजे खत्म होगा, बट हाँ तीन बजे के अंदर ही अंदर इसे खत्म करने की कोशिश करूंगी, क्योंकि उसके बाद यहाँ पर हिंदी बी वालों का जो ग्रामर है, जो अपठित गद्यांश है, जो रीडिंग राइटिंग है, वो कराऊंगी। इसको रैप अप कर देंगे बच्चे सात साढ़े सात बजे तक, क्योंकि दो सैंपल पेपर्स आ जाते हैं स्टोरी के अंदर।
ठीक है, क्योंकि सैंपल पेपर करके जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो मैं ट्राई करूंगी कि इन्हीं लेक्चर्स में चार क्लासेस में ही दो हिंदी ए की क्लास होगी, दो हिंदी बी की क्लास होगी, इन्हीं में तुम्हारे सैंपल पेपर को कहीं ना कहीं मैं इंक्लूड कर दूं। जैसे अगर अपठित गद्यांश ले रही हूँ तो वो सैंपल पेपर से ही उठा लूँ। अगर ऐसा हो गया तो बहुत ही बेहतरीन बात है, नहीं हुआ तो दिक्कत मत लो। जैसे English के पेपर में एक दिन पहले सारा प्रिपेयर करा के भेजा था, वैसे ही हिंदी के पेपर में भी जो रात में सोलह तारीख को आठ साढ़े आठ बजे के आसपास हिंदी ए और बी दोनों ही बच्चों के सैंपल पेपर्स में लेकर आऊंगी। तो यहाँ पर तुम लोगों को एक फेयर आइडिया लग गया कि भाई पंद्रह तारीख को और सोलह तारीख को Taniya Mam हिंदी यहाँ पर तुम लोगों को पढ़ाने वाली है। तो बिल्कुल भी स्ट्रेस नहीं लेना है, दिक्कत नहीं लेनी है। I hope थोड़ी सी खुशी तुम लोगों को हुई होगी ये बात सुनकर, क्योंकि मैं भी इक्वली एक्साइटेड हूँ वापस आने के लिए और तुम लोगों को पढ़ाने के लिए। पर सिर्फ एक ही शर्त है, एक ही कंडीशन है कि मुझे उतना ही प्यार चाहिए, ठीक है। अब मैं नहीं चाहती हूँ मैं क्लास में आऊँ और निक्के से बच्चे हूँ, मैं चाहती हूँ बहुत सारे बच्चे हों। तो मुझे एटलीस्ट थाउजेंड प्लस कमेंट्स चाहिए इस वीडियो के नीचे कि हाँ ma'am we are definitely coming. और थाउजेंड तो मुझे पता है मैंने बहुत ही कम नंबर बोल दिया है, क्योंकि इससे ज़्यादा ही मिलेंगे ये मुझे पता है, बट हाँ ठीक है, थाउजेंड प्लस कमेंट्स मुझे चाहिए। तो ये एक तुम्हें थोड़ा सा हल्का महसूस कराने के लिए कि स्ट्रेस मत लेना हिंदी कैसे होगा। जैसे English में मेरे पे भरोसा करा था, स्ट्रेस पूरा मेरे पे छोड़ा था, वैसे ही मैं चाहती हूँ एक बारी हिंदी पे भी भरोसा करो और स्ट्रेस पूरा मेरे पे छोड़ दो। जब पेपर देकर आओगे ना तो जैसे इतना बौछार लगा दी ना कि मैडम जो पढ़ा है वही आया, तो वैसे ही मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पर भी मैं करके दिखाऊंगी, खाली बातें नहीं बोलने के लिए आती हूँ, करके दिखाऊंगी। और हिंदी में भी जो पढ़ाया वही आएगा। बस विश्वास चाहिए, लॉयल्टी चाहिए और एक जगह बैठ जाओ फिक्स होके। जो वो ज्ञान मैंने तुम्हें English के पेपर में दिया था वही मैं तुम्हें यहाँ भी दे रही हूँ कि मुझे इतनी सी बात चाहिए तुम लोगों से। अगर तुम लोग नीचे कमेंट में ये चीज़ प्रॉमिस कर देते हो, we are good to go. मिलूंगी तुम लोगों से सीधा पंद्रह तारीख को, ठीक है guys. So I will see you guys and कोई भी डाउट है, कोई भी दिक्कत है, drop in the comment section, I will personally reply to you guys. इसमें अगर कुछ भी समझ नहीं आया, वैसे I guess everything was super duper clear, आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको अपनी हिंदी की तैयारी को करके चलना है। अभी तुम लोग पढ़ लो, तुम्हारे गैप है, जितना हिंदी रिवाइज कर सकते हो, जितना स्टोरीज वाला पार्ट या पोम्स वाला पार्ट रिवाइज कर सकते हो, कविताएं पढ़ सकते हो, अपनी साखियां पढ़ सकते हो, पढ़ लो। नहीं भी पढ़ पाते हो, स्ट्रेस मत लो कि एसएसटी भी है, IT भी है, ये भी है, फलाना भी है। नहीं भी पढ़ पाते हो तो कोई बात नहीं, मुझे पता है बहुत सारे लोग आकर तुम्हें अच्छी शिक्षा ही देते हैं कि यार इन दो दिनों में ये कर लो, इन दो दिनों में ये कर लो, बट हर बच्चा, बच्चे का जो दिमाग होता है ना वो अलग होता है। ज़रूरी नहीं अगर मैं उसे बोलूँ तो दो घंटे English पढ़ ले तो दो घंटे में वो पढ़ ही लेगा, या दो घंटे तो ये नहीं, हर किसी का दिमाग अलग होता है। इसलिए मैं बोल रही हूँ अभी अगर कर सकते हो कर लो, नहीं कर सकते कोई बात नहीं, अपना IT पे फोकस करो, एसएसटी पे फोकस करो, जिसका पेपर पहले है, पेपर देकर आओगे ये दो दिन मेरे हवाले कर दो, आ जाएंगे नंबर, ठीक है। So I will see you guys.
फटाफट से ये टाइम नोट कर लेना, पंद्रह तारीख को पाँच बजे, सोलह तारीख को सुबह दस बजे, ठीक है। हिंदी ए और बी दोनों के लिए ये प्लान, दोनों को ही दिमाग में रख के सोचा है, और थाउजेंड प्लस कमेंट्स करा देना, इतना ट्रस्ट मैं तुम लोगों पे कर रही हूँ। Thank you so much, I love you guys.